शुरू करने से पहले अगर आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरन सब्सक्राइब करें साथ ही हमारी चैनल की सारी नोटिफिकेशन जानने के लिए नोटिफिकेशन के इस आइकन को दबाना ना भूलें नमस्कार मैं वर्नकाप का स्वागत करती हूं कल्मा आयुवेदा के यूट्यूब चैनल पे जहां आप किड्नी से जुड़ी सारी इंपॉरेन इंफोमेशन इजली पास सकते हैं दुनिया भार में लाखों लोग किड्नी की बिमारियों से पीड़ित हैं सही इलाज और पूरी जानकारी की कमी के कारण बहुत से लोगों की जान जोखिम में आ जाती है इसने किड्नी पेशिंट को अपने खान पान का विशेश ध्यान रखना चाहिए और आज हम आपको बताएंगे कि किड्नी की समस्या में कीवी का सेवन करना अच्छा है या बुरा कीवी बाहर से देखने में आलू यो चीकू की तरह लगती है लेकिन अंदर से वो बिलकुल अलग होती है कीवी सेहत के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है लेकिन किड्नी पेशिंट के लिए बहुत हानी कारक है कीवी में पोटाशिम, कैल्शिम, आइरन और मागनीशिम की मातरा बहुत अधिक होती है जो किड्नी के मरीज के लिए नुकसान दायक है 100 ग्रम कीवी के अंदर 312 ग्रम मागनीशिम की मातरा मौजूद होती है किवी का सेवन अच्छा नहीं है इसके सेवन से किवी की समस्या भी बढ़ सकती है। जिन लोगों को किवी की की का भरबूर सेवन कर सकते है। लेकिन किवी से दूरी बनाए रखने की ही सला दी जाती है। तो यह थी हमारी आज जिसमें हमने आपको बताया कि अगर आप किड्नी पेशिंट है तो आपको कीवी का सेवन क्यों नहीं करना चाहिए अगर आपको ये विडियो यूस्फुल लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें अगर आपको कोई भी कोई ली है तो आप नीचे कमेंड बॉक्स में लिख सकते हैं या फिर आप कर्मा युदेदा किड्नी सेंटर में भी संपर्ख कर सकते हैं संपर्ख करने के लिए हमाई डिटेल डिस्क्रिप्शन के अंदर दी गई है या फिर हमारे फूर नंबर भी स्कीन के उपर मेंचेन है जिसके उपर आप कॉंटाक कर सकते हैं अगर आपने हमारे चानल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सबसे पहले हमारे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए अगर आप भी किड्नी डालेसिस पर हैं और बचना चाहते हैं इस पेंफुल प्रोसीजर से तो आप भी डॉक्टर पुनी धवन से संपर कर सकते हैं हमारा पता है जी ट्वेंटी एंडी एम वन प्लॉट नंबर बी टू थ्री फो अपोजिट एन इएमस नेताजी सुभाश प्लेस पितंपुरा न्यू डेली 110034 हमारे फोन नंबर से हैं 098-7171-2050, 011-4264-4274 हमारी एमेल आइडी है doctor at karmaayurveda.com अधिक जानकारी के लिए आप हमारी विबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं